Hello everyone, welcome back to Kaira classes. This is my third lecture of class 12th biology chapter 6 Molecular Basis Of Inheritance. आज की वीडियो का टॉपिक है the genetic material is DNA. So video start करने से पहले अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब करें kaira classes को, जिससे आप मेरी कोई भी वीडियो मिस ना कर पाएं। Thank you. सो हमारा फर्स्ट टॉपिक है the genetic material is DNA. Alfred Hershey और मार्था चेज ने 1952 में वायरसेस के ऊपर काम किया था जो कि बैक्टीरिया को इन्फेक्ट कर रहे थे, जिनका नाम था बैक्टीरियोफेजेस। तो इन्होंने किसके ऊपर काम किया था? इन्होंने वायरसेस के ऊपर काम किया था जो कि बैक्टीरिया को इन्फेक्ट कर रहे थे और उन वायरसेस का नाम था बैक्टीरियोफेजेस। बैक्टीरियोफेज क्या करता है? बैक्टीरिया से अटैच करता है, ओके, और अपना जेनेटिक मटेरियल जो है वो बैक्टीरिया में पहुंचाता है। तो उसका जेनेटिक मटेरियल क्या करता है? एंटर करता है बैक्टीरियल सेल को। The bacterial cell treats the viral genetic material as if it was its own and subsequently manufactures more virus particles. अब जो बैक्टीरियल सेल है वो उस वायरल जेनेटिक मटेरियल को अपना जेनेटिक मटेरियल समझता है और बहुत सारे वायरस पार्टिकल्स को मैन्युफैक्चर करता है, प्रोड्यूस करता है। हर्शी और चेज ने ये जो वर्क किया था, ये जो काम किया था, ये इसलिए किया था जिससे वो ये पता लगा सके कि क्या वो प्रोटीन था या डीएनए था वायरसेस से जो आ रहा था, जो कि बैक्टीरिया में एंटर कर रहा था। तो बेसिकली हर्शी और चेज का ये मोटिव था कि उन्हें ये पता करना था कि जो वायरसेस से बैक्टीरिया में जा रहा है वो प्रोटीन था या डीएनए। उन्होंने कुछ वायरसेस को मीडियम पे ग्रो कराया जो कि रेडियो एक्टिव फॉस्फोरस, मतलब सिंपल अगर मैं कहूँ, उन्होंने कुछ वायरसेस को मीडियम में ग्रो कराया और वो मीडियम में किसी में रेडियो एक्टिव फॉस्फोरस था और किसी मीडियम में था रेडियो एक्टिव सल्फर। तो वायरसेस को उन्होंने इन रिस्पेक्टिव मीडियम्स पे ग्रो कराया। किसी मीडियम में रेडियो एक्टिव फॉस्फोरस प्रेजेंट था तो किसी मीडियम में क्या प्रेजेंट था? Radioactive sulphur. Viruses grown in the presence of radioactive phosphorus contained radioactive DNA but not radioactive protein because DNA contains phosphorus but protein does not. अब वायरसेस जो कि रेडियोएक्टिव फॉस्फोरस की प्रेजेंस में ग्रो हुए उनमें रेडियोएक्टिव डीएनए प्रेजेंट था, लेकिन कोई रेडियोएक्टिव प्रोटीन प्रेजेंट नहीं थी, क्योंकि जो डीएनए होता है उसमें फॉस्फोरस होता है लेकिन प्रोटीन में फॉस्फोरस नहीं होता है। ऐसे ही वायरसेस जो रेडियो एक्टिव सल्फर पे ग्रो हुए उनमें रेडियो एक्टिव प्रोटीन था, ना ही कि रेडियो एक्टिव डीएनए, क्योंकि जो डीएनए है उसमें सल्फर प्रेजेंट नहीं होता है।
रेडियो एक्टिव फेजेस जो थे उन्हें फिर ई कोलाई बैक्टीरिया से अटैच कराया गया, जिससे इन्फेक्शन, अ, आगे बढ़ता और वायरल जो कोट्स थे, जो कैप्सिड था, ओके, कैप्सिड या मैं कहूँ वायरल कोट जो कि जेनेटिक मटेरियल को इनक्लोज करता है, उसे, अ, रिमूव किया गया था बैक्टीरिया से। कैसे? जब उसे ब्लेंडर में एजिटेट किया गया तो वायरल कोट्स जो थे, ओके, वायरस के, वो रिमूव हुए बैक्टीरिया से। कैसे? जब उन्हें ब्लेंडर में एजिटेट किया गया। जो वायरस पार्टिकल्स थे वो अलग हो गए थे बैक्टीरिया से जब उन्हें सेंट्रीफ्यूज में स्पिन कराया गया था। तो बैक्टीरिया जो कि वायरसेस के साथ इन्फेक्टेड थे, जिनके पास रेडियो एक्टिव डीएनए था, वो रेडियो एक्टिव थे। इसका मतलब ये था कि जो डीएनए है वो ही, अ, वो मटेरियल है जो कि वायरस से बैक्टीरिया में पास हुआ है। तो यहाँ पे पता लगा कि डीएनए ही वो सब्सटेंस है या डीएनए ही वो मटेरियल है जो कि वायरस से बैक्टीरिया में पास हुआ था। सो, बैक्टीरिया जो कि उन वायरसेस के साथ इन्फेक्ट हुए थे, उन वायरसेस से इन्फेक्ट हुए थे जिनमें रेडियो एक्टिव प्रोटीन्स थे, वो बैक्टीरिया रेडियो एक्टिव नहीं हुए। इसका मतलब ये है प्रोटीन्स जो है वो बैक्टीरिया में एंटर नहीं कर रहा था वायरसेस से। तो इससे ये पता लगा कि डीएनए ही वो जेनेटिक मटेरियल है जो कि वायरस से बैक्टीरिया में पास होता है। Now the Hershey Chase experiment diagram के थ्रू यहाँ पे समझाया गया है, बिल्कुल वही चीज है। यहाँ पे आप देख सकते हो बैक्टीरियोफेज, ओके, ये बैक्टीरियोफेज है, ये radioactive S thirty five label protein capsule है, यहाँ पे radioactive P thirty two phosphorus label DNA है। तो बैक्टीरियल सेल में पहले इन्फेक्शन कराया गया, ओके, इसमें सल्फर, अ, जो एस थर्टी फाइव है उससे इन्फेक्शन कराया गया, radioactive S thirty five label protein capsule जो है यहाँ पे बैक्टीरियल सेल को इन्फेक्ट कराया गया इससे, ऐसे ही यहाँ पे इससे इन्फेक्ट कराया गया रेडियो एक्टिव पी थर्टी टू से। देन दोनों में फिर ब्लेंडिंग आप देख सकते हो, यहाँ पे ब्लेंडिंग हो रही है किस तरीके से, इधर कैसे ब्लेंडिंग हो रही है। देन सेंट्रीफ्यूगेशन कराया गया, radioactive P thirty two defected, detected in cells, basically sorry, radioactive P thirty two, uh, cells में देखे गए और कोई रेडियो एक्टिव एस थर्टी फाइव जो है वो सेल्स में नहीं देखे गए थे। तो प्रोटीन जो है वो रेडियो एक्टिव प्रोटीन्स देखने को नहीं मिला था, बल्कि रेडियो एक्टिव जो, अ, डीएनए है वो देखने को मिला था। तो यहाँ पे रेडियो एक्टिविटी यहाँ पे शो नहीं हुई थी सुपरनेटेंट में, और यहाँ पे रेडियो एक्टिव डिटेक्ट हुआ था सुपरनेटेंट में। तो ये था हर्शी चेज का एक्सपेरिमेंट। नाउ नेक्स्ट हमारा टॉपिक है properties of genetic material DNA versus RNA.
आरएनए भी जेनेटिक मटेरियल है, जैसे डीएनए जेनेटिक मटेरियल है ऐसे आरएनए जेनेटिक मटेरियल है। Tobacco mosaic viruses, QB bacteriophage, इन सब में जो जेनेटिक मटेरियल होता है वो होता है आरएनए। आरएनए डायनेमिक फंक्शंस परफॉर्म करता है, मतलब डिफरेंट फंक्शंस परफॉर्म करता है मैसेंजर का और अडेप्टर का, जो कि एक तरह से पाए जाते हैं। किस तरह से, जब हम इन दो न्यूक्लिक एसिड मॉलिक्यूल्स के केमिकल स्ट्रक्चर को देखते हैं तो ये जो डीएनए है, आरएनए है, इनका जो केमिकल स्ट्रक्चर है उनके बीच में डिफरेंसेस मिलते हैं और इन डिफरेंसेस से पता चलता है कि आरएनए जो है वो डायनेमिक फंक्शंस परफॉर्म करता है, एक तरह से मैसेंजर का भी और एक तरह से अडेप्टर का भी। A molecule that can act as a genetic material must fulfill the fulfill the following criteria. अब एक मॉलिक्यूल को जेनेटिक मटेरियल होने के लिए क्या-क्या क्राइटेरिया फुलफिल करना होता है? पहला ये कि वो अपना रेप्लिका जनरेट करने के काबिल हो, मतलब ये it should be able to generate its replica, मतलब रेप्लिकेशन प्रोसेस, वो मॉलिक्यूल रेप्लिकेट करने के काबिल हो, रेप्लिकेशन प्रोसेस उसमें हो सके। सेकंड है केमिकली और स्ट्रक्चरली उसे स्टेबल होना चाहिए। थर्ड है it should provide the scope for slow changes, mutation that are required for evolution. तो थर्ड, uh, में जो क्राइटेरिया वो ये है कि, uh, स्कोप हो, लेकिन स्लो चेंजेस के लिए या म्यूटेशन के लिए स्कोप होना जरूरी है उस जेनेटिक मटेरियल में, जिससे इवोल्यूशन हो सके। देन नेक्स्ट है it should be able to express itself in the form of Mendelian characters, वो अपने आप को मेंडेलियन कैरेक्टर्स में भी एक्सप्रेस कर सके। If one examines each requirement one by one because of rule of base pairing and complementarity, both the nucleic acids DNA and RNA have the ability to direct their duplications. तो अगर मैं एक, अ, के बाद एक इसके रिक्वायरमेंट को देखूं तो जो बेस पेयरिंग का रूल है और जो कॉम्प्लीमेंटैरिटी का रूल है उसमें ये दोनों न्यूक्लिक एसिड्स, एसिड्स डीएनए और आरएनए, इनमें एबिलिटी होती है कि ये अपने आप को डुप्लीकेट कर सकें। ओके, इनके पास एबिलिटी हो सकती है कि ये अपने डुप्लीकेशंस को डायरेक्ट कर सकें। जो दूसरे मॉलिक्यूल्स हैं लिविंग सिस्टम में जैसे प्रोटीन्स, वो इस क्राइटेरिया को फुलफिल नहीं कर पाते हैं। Genetic material should be stable enough not to change, uh, with different stages of life, life cycle, age or with change in physiology of the organism. जो जेनेटिक मटेरियल होता है वो स्टेबल होता है, इतना स्टेबल होता है कि, अ, जो लाइफ साइकिल के अलग-अलग स्टेजेस आते हैं वो जेनेटिक मटेरियल उस लाइफ, अ, साइकिल के जो डिफरेंट स्टेजेस है उस पर चेंज ना हो। तो वो इतना स्टेबल होना चाहिए कि वो different stages of life cycle पे चेंज ना हो, एज के साथ चेंज ना हो, अगर फिजियोलॉजी में चेंज आ जाता है ऑर्गेनिज्म के तो वो अपने आप को, अ, चेंज ना करे, वो बिल्कुल स्टेबल हो।
Stability as one of the properties of genetic material was very evident in Griffith's transforming principle itself, that heat, which killed the bacteria, at least did not destroy some of the properties of genetic material. अब स्टेबिलिटी एक उनमें से भी प्रॉपर्टी जेनेटिक मटेरियल की उन प्रॉपर्टीज में भी स्टेबिलिटी आता है जो कि ग्रिफिथ्स का ट्रांसफॉर्मिंग प्रिंसिपल में देखा गया था कि जो हीट है जिसने बैक्टीरिया को किल किया था उसने उसने कुछ जो प्रॉपर्टीज थी जेनेटिक मटेरियल की उसको डिस्ट्रॉय नहीं किया था। तो हीट जिसने बैक्टीरिया को तो खत्म कर दिया था लेकिन उसने जो कुछ प्रॉपर्टीज थी जेनेटिक मटेरियल की उसको डिस्ट्रॉय नहीं किया था। This now can easily be explained in light of the DNA that the two strands being complementary if separated by heating come together when appropriate conditions are provided. तो इससे ये आसानी से एक्सप्लेन कर सकते हैं कि डीएनए में अगर दो स्ट्रैंड्स जो हैं वो कॉम्प्लीमेंट्री हैं, ओके, और वो सेपरेटेड हैं, ओके, तो आ, मतलब आपने उन आपने डीएनए को हीट किया, ओके, तो डीएनए जब हीट हुआ तो दो स्ट्रैंड्स जो हैं वो कॉम्प्लीमेंट्री हैं, ओके, जब आपने हीट करके उन्हें अलग कर दिया लेकिन वो आपस में आ, वापस जुड़ सकते हैं, एक साथ आ सकते हैं जब एक अप्रोप्रिएट कंडीशंस, एक सूटेबल कंडीशंस जब हम उन्हें प्रोवाइड करेंगे। तो हीटिंग से आपने क्या किया, दो स्ट्रैंड्स जो है वो डीएनए की अलग अलग हो गई, ओके। अब अगर हम सूटेबल कंडीशंस प्रोवाइड करते हैं तो वो दो स्ट्रैंड्स आपस में एक साथ आ सकती हैं। Further, 2' OH group present at every nucleotide in RNA is a reactive group and makes RNA labile and easily degradable. अब यहाँ पे एक और चीज ये बता रखी है आरएनए के बारे में कि 2' OH ग्रुप जो होता है हर न्यूक्लियोटाइड, मतलब आरएनए के हर न्यूक्लियोटाइड पे प्रेजेंट होता है 2' OH ग्रुप जो कि रिएक्टिव ग्रुप है, और इसकी वजह से आरएनए में इजीली चेंजेस आ सकते हैं और ये आसानी से डिग्रेड हो सकता है। आरएनए को हम कैटालिटिक भी कहते हैं क्योंकि ये कैटालिसिस में इन्वॉल्व है, कैटालिसिस प्रोवाइड करता है, रिएक्शंस को कैटालाइज करता है, इसलिए ये रिएक्टिव है। डीएनए केमिकली लेस रिएक्टिव होता है और स्ट्रक्चरली बात करें उसका स्ट्रक्चर ज्यादा स्टेबल होता है अगर मैं आरएनए से कंपेयर करूं। Therefore, among the two nucleic acids, the DNA is a better genetic material. तो अगर दो न्यूक्लिक एसिड्स में देखा जाए तो डीएनए एक बेटर जेनेटिक मटेरियल है। In fact, the presence of thymine at the place of uracil also confers additional stability to DNA. एक और चीज ये है कि यूरेसिल की जगह यहाँ पे थाइमीन आता है डीएनए में, तो इससे क्या होता है, इससे स्टेबिलिटी जो होती है डीएनए की वो और बढ़ जाती है। डीएनए और आरएनए दोनों जो है वो म्यूटेट हो सकते हैं, दोनों में म्यूटेशन हो सकता है। In fact, RNA being unstable mutate at a faster rate. Consequently, viruses having RNA genome and having shorter lifespan mutate and evolve faster.
तो आरएनए अनस्टेबल है, वो ज्यादा जल्दी से ज्यादा फा, फास्ट रेट पे म्यूटेट करेगा। तो जो वायरसेस होते हैं जिनमें आरएनए जीनोम होता है उनका शॉर्टर लाइफ स्पैन होता है, वो म्यूटेट करते हैं और बहुत जल्दी इवॉल्व करते हैं, क्योंकि आरएनए अनस्टेबल है तो उसका म्यूटेशन रेट काफी फास्ट होता है। RNA can directly code for the synthesis of proteins, hence can easily express the characters. RNA जो है वो डायरेक्टली प्रोटीन्स के सिंथेसिस, मतलब uh, एक तरह से डायरेक्टली कोड करता है प्रोटीन के सिंथेसिस को, तो हम ये कह सकते हैं कि ये आसानी से कैरेक्टर्स को एक्सप्रेस करता है आरएनए। डीएनए जो है वो आरएनए पे डिपेंडेंट होता है प्रोटीन की सिंथेसिस के लिए। ओके, तो however DNA is dependent on RNA for synthesis of proteins. The protein synthesizing machinery has evolved around RNA. ये जो प्रोटीन सिंथेसाइजिंग मशीनरी है वो आरएनए के अराउंड इवॉल्व होती है। आरएनए और डीएनए जो है वो दो फंक्शन उनका यही है जेनेटिक मटेरियल का। आरएनए भी एक तरह से जेनेटिक मटेरियल है, डीएनए भी जेनेटिक मटेरियल है, लेकिन डीएनए ज्यादा स्टेबल है तो वो ज्यादा अच्छे से जेनेटिक इंफॉर्मेशन को स्टोर करके रख सकता है। लेकिन अगर उस जेनेटिक ट्रांस जेनेटिक इंफॉर्मेशन को अगर आपको ट्रांसमिट करना है, अगर आपको ट्रांसफर करना है उस जेनेटिक इंफॉर्मेशन को, तो यहाँ पे आरएनए बेटर है। नेक्स्ट टॉपिक है हमारा आरएनए वर्ल्ड। आरएनए जो था वो पहला जेनेटिक मटेरियल था जो इंपॉर्टेंट लाइफ प्रोसेसेस होते हैं जैसे मेटाबॉलिज्म है, ट्रांसलेशन है, स्प्लाइसिंग है, इन सब में ये सब आरएनए के अराउंड इवॉल्व हुए थे। RNA used to act as a genetic material as well as a catalyst. There are some important biochemical reactions in living systems that are catalyzed by RNA catalyst and not by protein enzymes. तो आरएनए जो है वो एक तरह से जेनेटिक मटेरियल के तरह भी एक्ट करता था और कैटलिस्ट की तरह भी एक्ट करता है। तो कुछ इंपॉर्टेंट बायोकेमिकल रिएक्शंस जो लिविंग सिस्टम्स में होते हैं वो आरएनए कैटलिस्ट के थ्रू कैटलाइज होते हैं, ना कि प्रोटीन एंजाइम्स। तो एंजाइम्स की अगर मैं बात करूं तो प्रोटीन एंजाइम्स की जगह आरएनए कैटलिस्ट जो है वो इन बेसिकली रिएक्शंस को कैटलाइज करते हैं। तो जेनेटिक मटेरियल के साथ साथ ये एक कैटलिस्ट के तौर पे भी काम करता है। RNA being a catalyst was reactive and hence unstable. तो कैटलिस्ट होने के नाते आरएनए जो है कैटलिस्ट कैटलिस्ट है तो वो रिएक्टिव है काफी और अनस्टेबल है। Therefore, DNA has evolved from RNA with chemical modifications, modifications that make it more stable. तो यहाँ पे जो डीएनए है वो आरएनए से इवॉल्व हुआ जिसमें केमिकल मॉडिफिकेशंस हुई जिससे वो और स्टेबल हुआ। तो बेसिकली आरएनए से डीएनए आया Okay, तो आर मतलब डीएनए जो है वो आरएनए से, आरएनए से इवॉल्व हुआ, उसमें कुछ केमिकल मॉडिफिकेशंस के साथ हुआ जिससे वो ज्यादा स्टेबल हुआ। डीएनए डबल स्ट्रैंडेड है और उसमें कॉम्प्लीमेंट्री स्टैंड, स्ट्रैंड प्रेजेंट होते हैं, तो वो फर्दर रेजिस्ट करते हैं जो चेंजेस आते हैं, जो चेंजेस इवॉल्व होते हैं during a process of repair. तो इसलिए वो डबल स्ट्रैंडेड है डीएनए, तो डबल स्ट्रैंडेड के साथ कॉम्प्लीमेंट्री स्ट्रैंड है उसके पास, तो उसकी वजह से ये रेजिस्ट करता है चेंजेस को जो कि रिपेयरिंग प्रोसेस के दौरान इवॉल्व होते हैं, उन चेंजेस को वो रेजिस्ट करता है डीएनए। नेक्स्ट टॉपिक है हमारा रेप्लिकेशन। वॉटसन और क्रिक ने एक प्रपोज किया था scheme for replication of DNA. The scheme suggested that the two strands would separate and act as a template for the synthesis of new complementary strands. तो ये जो वॉटसन और क्रिक ने रेप्लिकेशन के तौर रेप्लिकेशन के लिए एक स्कीम प्रपोज की थी, उसमें उस स्कीम में ये था कि जो दो स्ट्रैंड्स होते हैं वो सेपरेट होते हैं, ओके, सेपरेट होते हैं और जो और वो किस तरह से एक्ट करते हैं, वो टेम्पलेट की तरह एक्ट करते हैं जिससे आरएनए फॉर्म होगा, ओके, जिससे एक नया कॉम्प्लीमेंट्री स्ट्रैंड फॉर्म होगा। तो ये जो दो स्ट्रैंड्स थे डीएनए के वो सेपरेट हुए, अलग हुए, और जो दोनों स्ट्रैंड है वो टेम्पलेट के तौर पे का, काम करेंगे, मतलब एक्ट करेंगे किसके लिए, जिससे वो एक नया कॉम्प्लीमेंट्री स्ट्रैंड फॉर्म कर सके। जब रेप्लिकेशन पूरा हो जाएगा उसके बाद हर डीएनए मॉलिक्यूल उसमें एक पेरेंटल और एक न्यूली सिंथेसाइज्ड स्ट्रैंड मौजूद होगा, प्रेजेंट होगा। इस स्कीम को उन्होंने नाम दिया था सेमी कंजर्वेटिव डीएनए रेप्लिकेशन, क्योंकि यहाँ पे जो डीएनए मॉलिक्यूल है उसमें एक पेरेंटल, हर डीएनए मॉलिक्यूल में क्या होगा, एक पेरेंटल और एक न्यूली सिंथेसाइज्ड स्ट्रैंड फॉर्म होगा, मतलब एक न्यूली सिंथेसाइज्ड स्ट्रैंड होगा प्रेजेंट, सॉरी, और एक उसमें होगा पेरेंटल स्ट्रैंड। तो इस स्कीम को उन्होंने नाम दिया था सेमी कंजर्वेटिव डीएनए रेप्लिकेशन। तो यहाँ पे आप देख सकते हो Watson Crick model for semi conservative DNA replication. इसमें हर डीएनए मॉलिक्यूल में एक पेरेंटल स्ट्रैंड है और एक न्यूली सिंथेसाइज्ड स्ट्रैंड है। नेक्स्ट है हमारा the experimental proof. Matthew Meselson and Franklin Stahl ने परफॉर्म किए थे एक्सपेरिमेंट्स 1958 में। उन्होंने ई कोलाई को ग्रो किया था मीडियम में जिसमें था 15 NH4Cl मतलब अमोनियम क्लोराइड, और 15N जो था, जो 15 नाइट्रोजन है वो हैवी आइसोटोप था नाइट्रोजन का, as the only nitrogen source for many generations. The result was that 15N was incorporated into newly synthesized DNA. तो इसका रिजल्ट ये हुआ कि जो 15N था वो न्यूली सिंथेसाइज्ड डीएनए में इनकॉर्पोरेट हुआ था। इस हैवी डीएनए मॉलिक्यूल को हम डिस्टिंग्विश कर सकते थे नॉर्मल डीएनए से by simple centrifugation in a caesium chloride density gradient.
यहाँ पे हम हैवी डीएनए मॉलिक्यूल को नॉर्मल डीएनए से डिस्टिंग्विश कर सकते थे। कैसे? सेंट्रीफ्यूगेशन करा के, किसमें? सीशियम क्लोराइड में सेंट्रीफ्यूगेट करा के, मतलब सीशियम क्लोराइड डेंसिटी ग्रेडियंट में सेंट्रीफ्यूगेट करा के हम हैवी डीएनए मॉलिक्यूल को डिस्टिंग्विश कर सकते थे नॉर्मल डीएनए से। 15N एक रेडियो एक्टिव आइसोटोप नहीं है, इसे हम सेपरेट कर सकते थे 14N से सिर्फ इनकी डेंसिटीज के बेसिस पे। Then they transferred the cells into a medium with normal 14 NH4Cl and took samples at various definite, uh, time intervals as the cells multiplied and extracted the DNA that remained as double-stranded helices. फिर उन्होंने सेल्स को ट्रांसफर किया था उस मीडियम में जिसमें नॉर्मल, uh, 14 अमोनियम क्लोराइड था, और उन्होंने बहुत से सैंपल्स लिए थे अलग-अलग, uh, फिक्स टाइम इंटरवल्स पे, क्योंकि सेल्स जो थे वो मल्टीप्लाई कर रहे थे। फिर उन्होंने एक्सट्रैक्ट किया डीएनए को, ठीक है, फिर उन्होंने डीएनए को एक्सट्रैक्ट किया और जो कि डबल डबल स्ट्रैंडेड हेलिसेस में रहे थे, तो उनको एक्सट्रैक्ट किया गया। The various samples were separated independently on cesium chloride gradients to measure the densities of DNA. तो जो बहुत सारे सैंपल्स लिए गए थे, ओके, तो उन सैंपल्स को, अ, सेपरेट किया था, अलग-अलग सेपरेट किया गया था सीशियम, अ, क्लोराइड ग्रेडियंट्स पे, जिससे वो डीएनए की डेंसिटीज को नाप सकें, मेजर कर सकें। Thus, the DNA that was extracted from the culture one generation after the transfer from 15N to 14N medium, that is after 20 minutes, E. coli divides in 20 minutes, had a hybrid or intermediate density. तो जो डीएनए एक्सट्रैक्ट किया गया था कल्चर से, from the culture one generation after the transfer from 15N to 14N medium, तो उन-, उसमें उन्होंने देखा जो डीएनए को एक्सट्रैक्ट किया गया था एक कल्चर की जनरेशन से, अ, कब, जब हमने उसे, अ, फिफ-, ट्रांसफर किया था 15N से 14N मीडियम में, मतलब 20 मिनट के बाद देखा गया ई कोलाई जो है वो डिवाइड करता है 20 मिनट में। तो यहाँ पे जो डीएनए की डेंसिटी थी वो हाइब्रिड थी या फिर इंटरमीडिएट डेंसिटी थी। डीएनए जो कि एक्सट्रैक्ट किया गया था कल्चर से दूसरी जनरेशन के बाद, जिसका मतलब 40 मिनट्स के बाद सेकेंड जनरेशन, तो उसमें उन्होंने देखा कि इक्वल अमाउंट्स, अ, हाइब्रिड डीएनए के मिल रहे हैं और इक्वल अमाउंट हमें लाइट डीएनए के मिल रहे हैं। तो ये मेसेल्सन और स्टाल का एक्सपेरिमेंट था जो यहाँ पे डायग्राम के थ्रू दिखाया हुआ है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे, अ, जो जनरेशन 1 है उसमें हाइब्रिड डीएनए और इंटरमीडिएट डीएनए मिल रहा है, ओके, जबकि जनरेशन 2 में यहाँ पे इक्वली हमें हाइब्रिड डीएनए 1 और 2 इक्वल हाइब्रिड डीएनए यहाँ पे देखने को मिल रहा है और 1, ओके, एंड दिस 2, यही दो डीएनए हमें नॉर्मल लाइट डीएनए देखने को मिले सेकेंड जनरेशन में, और ऐसे ही हमें ये दो हाइब्रिड डीएनए सेकेंड जनरेशन में देखने को मिले।
नेक्स्ट है हमारा the machinery and the enzymes. Living cells में जैसे कि ई कोलाई जो रेप्लिकेशन का प्रोसेस है वो बहुत सारे एंजाइम्स की रिक्वायरमेंट, मतलब बहुत सारी एंजाइम्स की रिक्वायरमेंट होती है रेप्लिकेशन प्रोसेस को, या मतलब, अ, बहुत सारे कैटलिस्ट की जरूरत होती है रेप्लिकेशन प्रोसेस को होने के लिए। तो the main enzyme is referred to as DNA dependent DNA polymerase. तो रेप्लिकेशन में जो मेन एंजाइम है उसे हम कहते हैं DNA dependent DNA polymerase, since it uses a DNA template to catalyze the polymerization of deoxynucleotides. क्योंकि, अ, जैसे कि डीएनए टेम्पलेट को यूज किया जाता है जिससे, अ, कैटलाइज हो, मतलब कैटलाइज करने के लिए और बहुत सारे डीऑक्सीन्यूक्लियोटाइड्स को पॉलीमराइज करने के लिए, बहुत सारी चेन्स बनाने के लिए। तो यहाँ पे डीएनए टेम्पलेट को क्या किया जाता है, कैटलाइज किया जाता है, जिससे क्या हो सके, पॉलीमराइज हो सके डीऑक्सीन्यूक्लियोटाइड्स, डीऑक्सीन्यूक्लियोटाइड्स की चेन बन सके। These enzymes are highly efficient enzymes as they have to catalyze polymerization of a large number of nucleotides in a very short time. ये एंजाइम बहुत ज़्यादा एफिशिएंट, अ, होते हैं, बहुत हाईली एफिशिएंट एंजाइम्स होते हैं, क्योंकि ये, अ, कैटलाइज करते हैं पॉलीमराइजेशन, बहुत सारे बड़े-बड़े जो नंबर होते हैं न्यूक्लियोटाइड्स के उनको कैटलाइज करते हैं, उनको पॉलीमराइज करते हैं उनको बहुत छोटे टाइम में। ई कोलाई में 4.6 into ten raised power six base pairs present होते हैं। अगर ह्यूमन की बात करूं जिसमें डिप्लॉयड कंटेंट 6.6 into ten power nine base pairs है, ये कंप्लीट करता है इस, अ, प्रोसेस को, रेप्लिकेशन को 38 मिनट्स में। तो ई कोलाई जो है वो 38 मिनट्स में अपना रेप्लिकेशन प्रोसेस को कंप्लीट कर लेता है। इसका मतलब ये है जो एवरेज रेट है पॉलीमराइजेशन का वो अप्रोक्सीमेटली 2000 बेस पेयर्स है पर second. Not only do these polymerase have to be fast, but they also have to catalyze the reaction with high degree of accuracy. अब इन पॉलीमरेजेस को फास्ट के साथ-साथ इन्हें, अ, जो ये रिएक्शन को कैटलाइज करना है वो हाई, मतलब बहुत एक्यूरेटली उन्हें इस, अ, रिएक्शन को कैटलाइज करना होता है, मतलब जरा सी भी कोई गड़बड़ ना हो, बिल्कुल एक्यूरेटली उन्हें, अ, इसको कैटलाइज करना होता है रिएक्शन को। तो इसीलिए मैं कहती हूँ high degree of accuracy in polymerases के पास होनी चाहिए। अगर कोई भी मिस्टेक हो जाती है रेप्लिकेशन के दौरान तो क्या हो सकता है, म्यूटेशंस हो सकता है। Energetically replication is a very expensive process. Energetically देखा जाए तो रेप्लिकेशन बहुत एक्सपेंसिव प्रोसेस है। डीऑक्सीराइबोन्यूक्लियोसाइड ट्राइफॉस्फेट्स, अ, दो पर्पसेस को फुलफिल करते हैं या दो पर्पसेस करते हैं वो। तो डीऑक्सीराइबोन्यूक्लियोसाइड ट्राइफॉस्फेट का मतलब क्या होता है, जो नाइट्रोजनस बेस है, ओके, उसके साथ क्या है आपकी, अ, 5 कार्बन शुगर होती है और उन 5, अ, कार्बन शुगर के साथ क्या होते हैं, 3 फॉस्फेट ग्रुप्स। तो ये बनाते हैं डीऑक्सीराइबोन्यूक्लियोसाइड ट्राइफॉस्फेट्स। तो इनका क्या काम होता है, ये दो पर्पसेस को सर्व करते हैं। सबस्ट्रेट्स होने के साथ साथ, सबस्ट्रेट्स या रिएक्टेंट्स होने के साथ साथ ये एनर्जी भी प्रोवाइड करते हैं पॉलीमराइजेशन रिएक्शन को।
The two terminal phosphates in a deoxynucleoside triphosphates are highly energy phosphates, same as in case of ATP. Adenosine triphosphate में जैसे कि जो फॉस्फेट्स हैं वो बहुत हाई एनर्जी फॉस्फेट्स होते हैं, ऐसे ही जो ये डीऑक्सीराइबोन्यूक्लियोसाइड ट्राइफॉस्फेट्स में जो दो टर्मिनल फॉस्फेट्स होते हैं वो बहुत हाई एनर्जी फॉस्फेट्स होते हैं जैसे एटीपी में होते हैं। In addition to DNA-dependent DNA polymerases, many additional enzymes are required to complete the process of replication with high degree of accuracy. तो DNA dependent DNA polymerase के साथ और भी बहुत सारे एंजाइम्स की जरूरत होती है जिससे रेप्लिकेशन का प्रोसेस पूरा हो सके एक हाई डिग्री ऑफ एक्यूरेसी के साथ। लेंथी डीएनए मॉलिक्यूल्स के लिए जो दो स्ट्रैंड्स होते हैं डीएनए के, उन, उन्हें हम सेपरेट नहीं कर सकते उसकी पूरी लेंथ के अलोंग, क्योंकि बहुत ज़्यादा एनर्जी की ज़रूरत होती है इस प्रोसेस को करने के लिए। तो जो लॉन्ग डीएनए मॉलिक्यूल्स हैं, क्योंकि जो दो स्ट्रैंड्स होते हैं डीएनए के, उन्हें आप सेपरेट नहीं कर सकते उनकी इंटायर लेंथ के along. Okay, the replication occur within a small opening of the DNA helix. तो जो रेप्लिकेशन होता है वो कैसे होता है, वो एक छोटी सी ओपनिंग डीएनए हेलिक्स में एक छोटी सी ओपनिंग के साथ होता है जिसे हम कहते हैं रेप्लिकेशन फोर्क। और जो डीएनए डिपेंडेंट डीएनए डीएनए पॉलीमरेजेस हैं वो कैटलाइज करते हैं पॉलीमराइजेशन को सिर्फ एक ही डायरेक्शन में, और वो है 5 prime to 3 prime. This create some additional complications at the replicating fork. तो इससे क्या होता है, और कॉम्प्लिकेशंस जो हैं वो ऐड हो जाते हैं और कॉम्प्लिकेशंस बन जाते हैं रेप्लिकेटिंग फोर्क पे। कॉन्सिक्वेंटली जो एक स्ट्रैंड, एक स्ट्रैंड पे जो जो टेम्पलेट है जिसकी पोलैरिटी 3 प्राइम टू 5 प्राइम है, जो रेप्लिकेशन है वो कॉन्टिन्यूअस होता है, जबकि दूसरे स्ट्रैंड में जो टेम्पलेट की पोलैरिटी 5 प्राइम टू 3 प्राइम है उसका रेप्लिकेशन डिसकॉन्टिन्यूअस होता है। तो इस डिसकॉन्टिन्यूअसली सिंथेसाइज्ड फ्रैगमेंट्स को बाद में कौन जोड़ता है, DNA ligase enzyme इन डिसकॉन्टिन्यूअसली सिंथेसाइज्ड फ्रैगमेंट्स को बाद में जोड़ता है। डीएनए पॉलीमरेजेस जो हैं वो अपने आप इस प्रोसेस को इनिशिएट नहीं कर सकते हैं, मतलब वो अपने आप रेप्लिकेशन को इनिशिएट नहीं कर सकते हैं। Also the replication does not initiate randomly at any place in DNA. और एक और ये बात है कि रेप्लिकेशन अपने आप किसी भी एक रैंडमली कोई भी जगह हो डीएनए की, अपने आप रेप्लिकेशन ऐसे स्टार्ट नहीं हो सकता है। एक फिक्स्ड रीजन होना चाहिए ई कोलाई डीएनए में जहां पे रेप्लिकेशन जो है वो स्टार्ट होता है। तो ई कोलाई में एक डेफिनाइट, डेफिनेट रीजन या डेफिनाइट रीजन है, एक फिक्स्ड रीजन है ई कोलाई में जहां पे रेप्लिकेशन जो है वो ओरिजिनेट होता है। इन रीजन्स को कहा जाता है ओरिजिन ऑफ रेप्लिकेशन, जहां से रेप्लिकेशन स्टार्ट होता है। It is because of the requirement of the origin of replication that a piece of DNA if needed to be propagated during recombinant DNA procedures requires a vector. तो इट इज बिकॉज ये इसलिए है क्योंकि ओरिजिन ऑफ रेप्लिकेशन का रिक्वायरमेंट, क्योंकि जो बेसिकली ओरिजिन ऑफ रेप्लिकेशन एक पीस है डीएनए का, ओके, अगर उसे हमें प्रोपेगेट करना है रिकॉम्बिनेंट डीएनए प्रोसीजर्स के दौरान, तो उसके लिए हमें जरूरत पड़ती है वेक्टर की। और ये जो वेक्टर्स हैं ये प्रोवाइड करते हैं origin of replication. In eukaryotes, the replication of DNA takes place at S phase of the cell cycle. Eukaryotes में जो रेप्लिकेशन होता है डीएनए का वो सेल uh, साइकिल के S phase में uh, होता है। S phase होता है सिंथेसिस फेज, तो सेल साइकिल के सिंथेसिस फेज में डीएनए रेप्लिकेशन होता है। और जो रेप्लिकेशन होता है डीएनए का और सेल डिवीजन जो साइकिल है वो हाईली कोऑर्डिनेटेड होनी चाहिए। अगर सेल डिवीजन का फेलियर है, मतलब डीएनए रेप्लिकेशन के बाद सेल डिवीजन नहीं हो पा रहा है, तो उसकी वजह से क्या हो सकता है, क्या हो सकता है पॉलीप्लॉइडी या क्रोमोसोमल एनोमली, एनोमली या एबनॉर्मलिटी। तो इसका मतलब ये है अगर सेल डिवीजन नहीं हो रहा है, डीएनए रेप्लिकेट हो गया लेकिन सेल डिवाइड नहीं हुआ, तो इससे क्या हो सकता है, इससे पॉलीप्लॉइडी कंडीशन हो सकती है, इसका मतलब क्रोमोसोमल एबनॉर्मलिटीज हो सकती हैं। यहाँ पे आप डायग्राम में देख सकते हो रेप्लिकेटिंग फोर्क, ये 5 प्राइम टू 3 प्राइम है डीएनए स्ट्रैंड, ये 3 प्राइम टू 5 प्राइम है इसकी पोलैरिटी। ओके, दोनों टेम्पलेट डीएनए पेरेंटल स्ट्रैंड्स हैं, टेम्पलेट की तरह काम करेंगे। तो ये तो कॉन्टिन्यूअसली, कॉन्टिन्यूअसली सिंथेसाइज हो रहा है, तो ये 5 प्राइम टू 3 प्राइम जो है वो कॉन्टिन्यूअसली सिंथेसाइज हो रहा है। जबकि यहाँ पे अगर मैं बात करूं ये वाला जो है, ये इस वाले स्ट्रैंड की बात करूं तो यहाँ पे ये कैसे, अ, रुक, मतलब एक तरह से फ्रैगमेंट्स के तौर पे यहाँ पे ये जो स्ट्रैंड है ये फ्रैगमेंट्स के तौर पे टूट रहा है, ऐसे मैं कह सकती हूँ डिसकॉन्टिन्यूअस यहाँ पे सिंथेसिस हो रही है नए स्ट्रैंड की। तो बाद में ये डीएनए लाइगेज इसको जोड़ देता है, इन स्ट्रैंड्स को कौन जोड़ देता है, DNA ligase. So this is all for today's video. I hope आपको वीडियो पसंद आई हो। नेक्स्ट वीडियो में हम पढ़ेंगे transcription. Thank you for watching and please subscribe my channel for more videos. Thank you.